है कंत्राटी कर्मचारी कि अंत्रय और talents चर्चह जले ला है कि another या जोड़ भूले पाले पाज है जरू माधे विशेष्टा इंगी वर्षते काम करता है पर तल बच्पे नियमित्र भरती निखते तकहे लूँत्र आपलाय करता है क्या घैँल करता ह दूर्च सिनल मार्क दीले तखम सबसर्बा को Extremis दिमांड्स देखिल तया डिकाणी आहे, एक विशेश महत्वाची तेनची जी मागणी आहे, कि कंत्राटडार जी आहे, ते सोशन करतात नियमित आले तेन्चा तेन्ना जोड़ा वेतन दे आहे, ते वेतन तेन्ना मिलत नहीं, आले मुणूं थेट तेन्चा खात्या मने ते वेतन गेला पाईजे, तर ही मागणी जी आती मलासवर्ट योग्ये आमे तेसे एक मेकैनिजम आता तैयार करनाचा परेतन करूँ, कि जैतना थेट तेन्चा खात्यात तेन्चा वेतन गेला नों तर कंत्राटडार ते वेतन विद्रा करून गेतु है, तर तेही आशा प्रक करनाची चाउकशी करनाचा आदेश मी दिनार है, करना अशा प्रकारे जर अशी प्रणु क्यों फसोनु खोनार सेल, तर तेरी खिल योग्ये नहीं है, तेमाची तेलाही कशा प्रकारे प्रतिबंदात में कुपाय करता है, तेल आधे किल अपला प्रश्ण त्याडिकाने आधे काई तंचे जा फाइनेंशेल डिमांड साहेत, एक मी आमची तेनना अर्चन सम्झों सांगितली, कि आमी 2021 साली जी कई वार दिली होती, ती सगी चा सगी वार ही M.E.R.C. ने डिसलाव केली, आणि ती डिसलाव केली, आता तेचा भार जो आहे, तो पुर्ण पढ़े कमपनेयन वर पढ़ लेला आहे, आणि तेची वसुली कमपनेयन ना करता हैतने, तेमे आता या संदरबात कुछले ही निरने गेताना, ते विचार पुरुवा घ्यावे लागतेल, M.E.R.C. चा फ्रेमवर्क में घ्यावे लागतेल, आणि मुनोन, लवकरत्स तीन ही जे आ आका मारगा अपलेला काडता हील, तो मारगा अपन काडना रहे, दोन गोष्टी आत मला महत्वा चा संगय चायत, एक कि कंत्राटी कामगार जी आहेत, येंचा बद्दल शासना सा अप्रोच, हा सववेदन शीलेते सासना रहे, करन शोटी या अपलीस मुला आहेत, आणि त आई परेतना आमी निश्चित पड़े तैडिकाने करणा रहे, त्याच बई, मी एक गोष्ट मात्र निक्षुन सांगित लेली आहे, कि इन्डिसिप्लिन, अनुशासन ही नता, ये कुठलाई परिसित सहन केली जालार नही, कुणी जर हिंसा करता सेल, मारा मार्य करता सेल, अड़ोनु करता सेल, तर मात्रा आमी ते कही मानने करणार नहीं, त्यामे तैननी, जा कही मांगाने आसतील, त्या न्यायपूर्ण पद्धतीन, त्या लोकशाई पद्धतीन, मानले पाएजेत, जरूर तैसा सकारात्मक विचार आमी करू, हे दिकेल निक्षुन सांगित दिल्लीत काल बैठक जाली उच्रा परिंत काय तोड़का निगाला काय चर्षुन पर्मूला मिया लागता, दिल्लीत ली बैठक ही सकारात्मक जाले ली आहे, एकास बैठकित सवेंद्र ने उतिलाशी परिसीती नहीया, पड़ मी हे मनुशक्तों की, एंशी टक्या परेंता आम से काम काल बटेकित संपलेला है, वी इस टक्या से जे आम चे आता बसलो दरी नसलो दे आप आप साथ फोल्वर चर्चा साली आए, जैकाई थोड़े बहुत आम चे विशे राहेले हैं, बलाविश्वा से आमें लवकरत से पुर्ण करूश्य राद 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 र आमी या पुर्वी देखिल सांगितली आए, कि आता मनसे नी जिकली व्यापक भूमिका गितली आए, ती भूमिका आमचे विचारशी विसंगत नाई है, तेचा मूले कसा है कि आधी चेत्री असमिता जी आए, ते आमाला माननेश है, महाराष्ट्रात रहून, मराठी आज एक हिंदुत्वाची भूमिका आए, ते अटिकली मनसे नी जिकली आए, ते अचार आमचे भूमिकेत, फार्स अंतर रहलेला नहीं है, बाकी में निवन रुकित काय कराया है, वगरे यह वरन इंफरेंसेस कारता है, नाज या गोष्टी चर्चे चाहा थाथा, तपसी आज जिकली कि लिए, तुम्हें जे अंदास पंची आलो ता ते बदल तुम्हें काया फैक्त है, वड़ो संगेत जिला है, तुम्हें जाहिर होने जिस्टि चाहिर होने चिंगे कि इली वश्तरी आजे, आच्यार से इता, लगाए चाहा एपाई आपाईवाई लापाई, कॉना बद्दल काय बोलता है कदी बोलता है संदरात्म भी काय संग हो कि आमचे शुबेच चाहिए कल जो बैठक हमारी हुई है इसमें बहुत सकारात्मक चर्चा हुई है ऐसा कह सकता हूं कि 80 प्रतिशक तक सारे मसलिय हमारे हल हुए है हाँ 20 प्रतिशत अभी बाकी है जिस पर हमारी बात्चीत चल रही है लेकिन मेरा विश्वास है कि वह मसलें हम हल करेंगे और एक अच्छा अलायंस हम लोग त्यार करेंगे